नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel पे आपका स्वागत है।
आज मैं आपके साथ एक बहुत ही लाजवाब recipe शेयर करने जा रही हूँ, बनारस का स्पेशल चूड़ा मटर, जिसे एक विशेष तरीके से बनाया जाता है। मुझे यकीन है आपको यह recipe ज़रूर पसंद आएगी। एक बार अगर आप इसे बनाकर खाएँगे तो आप बार-बार इसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। चूड़ा मटर बनाने के लिए यहाँ पर हम आधा किलो चूड़ा लेंगे। इसे पोहा भी कहते हैं। चूड़ा थोड़ा मोटा रहे तो ही अच्छा रहेगा। और इसको हम एक बार चेक कर लेंगे। इसमें काले काले पोहे होते हैं, उन्हें हम छांट करके निकाल लेंगे। धान वगैरह होता है तो उसे हम चेक कर लेंगे। एक बार इसे साफ पानी से धो लेंगे हैं। और अब इसमें हम एक कटोरी दूध डाल रहे हैं। इसमें थोड़ी सी मलाई भी है तो उसे भी हम साथ में डाल दे रहे हैं। यह दूध वज़न में 250 ग्राम है। इससे हमारा चूड़ा मटर बहुत ही healthy और टेस्टी बनता है। चूड़ा मटर बनाते समय आप चूड़ा को दूध और, और मलाई के साथ जब उसे भिंगाएंगे तो उसका एक बहुत ही बटरी यम्मी डिलीशियस सा फ्लेवर आता है, जिसका स्वाद भुलाए नहीं भूलता। और अब चूड़ा में हमने स्वाद के अनुसार नमक मिला दिया है और इसे साइड में रख देते हैं। और अब एक ग्राइंडिंग जार में हमने थोड़ा सा हरा लहसुन लिया है और एक डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा, चार पाँच हरी मिर्च, नौ दस कलियाँ लहसुन की ग्राइंड कर लेंगे। और गैस पर हमने एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें दो तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और एक चम्मच जीरा डाला है, दो सूखी लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच हींग डाल लिया है। और जीरा के तड़कने के बाद अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डाल लेते हैं, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर और आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल करके मसालों को धीमी आंच पे भूनते हैं जब तक कि मसाले अपना ऑयल ना रिलीज़ कर दें। आप देख सकते हैं मसालों ने अपना ऑयल रिलीज़ कर दिया है। और अब हम दो मीडियम साइज़ के आलू को छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू को हम मसालों के संग मिक्स कर लेते हैं। और अब हम आधा किलो मटर लिए हैं।
इसे भी हम चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक और ऐड करते हैं। यहाँ पे नमक हम कम ही डालेंगे क्योंकि चूड़ा में भी हमने नमक डाला है। और अब एक कटोरी पानी डाल करके हम ढक करके इसे आलू और मटर को सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। बीच में एक बार हम फिर से चला लेते हैं और चेक भी कर लेते हैं आलू को दबाते हुए। अभी आलू ठीक से पका नहीं है तो हम इसे थोड़ी देर के लिए ढककर फिर से पकने के लिए छोड़ देते हैं। दो तीन मिनट बाद आलू मटर को चेक किया तो वो सॉफ्ट हो चुका है और अब मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला भी यहाँ पे डाल दिया। इसे मैं आपको दिखा नहीं पाई। अब हम पोहे को धीरे धीरे इसमें मिक्स कर देते हैं। पोहा थोड़ा सा जम जाता है तो उसे हाथों से हम क्रश करते हुए इसमें मिक्स करते जाते हैं। यहाँ पर हम एक मसाला डाले हैं, सूखा धनिया और जीरा को भून करके उसका पाउडर बना लिए हैं और टू टेबल स्पून ये धनिया और जीरे का पाउडर हम इसमें डाल लेते हैं और साथ में हम टू टेबल स्पून नींबू का रस भी डाल करके मिक्स कर लेते हैं। गैस फ्लेम धीमा किया है और हल्के हाथों से संभाल के चलाएँगे और यहाँ पे हम दो चम्मच देसी घी डाल देते हैं, जिससे हमारे पोहे में एक बहुत ही बढ़िया शाइनिंग आ जाएगी और इसका टेस्ट भी बहुत इन्हेंस हो जाएगा। तो धीमी आंच पर ही हम इसे चार पाँच मिनट तक भून लेते हैं। अब कटी हुई धनिया पत्ती को डाल देते हैं और भुना हुआ काजू और बादाम है, इसे भी हम इसमें डाल लेते हैं और सबको चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। हमारा चूड़ा मटर बन करके तैयार है, इसे सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे भुजिया नमकीन के साथ भी सर्व कर सकते हैं, पर ये ऐसे भी खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो आपने देखा दोस्तों, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ और बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में हमने बनारस का फेमस चूड़ा मटर बना करके तैयार कर लिया है। तो आप इस recipe को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपका चूड़ा मटर कैसा बना और आपको यह recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक new recipe के साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि new वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक new recipe के साथ। तब तक घर का खाएं, स्वस्थ रहें। Bye bye.